जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को kp study point YouTube channel पर। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं TA Army Bharti के बारे में, यानी कि territorial army bharti के बारे में। आप में से काफ़ी स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था कि TA Army का रैली कब से कंडक्ट कराया जाएगा, इसके अलावा इस भर्ती के अंतर्गत एज लिमिट क्या रहेगा, हाइट क्या रहेगा, टोटल पोस्ट इसमें कितना रहेगा, इसके अलावा इसमें रनिंग जो है कितना कराया जाएगा, कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं TA Army Bharti के अंतर्गत जो आपका इस साल पोस्ट रहने वाला है, यानी कि टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो आपका रहेगा यह 3000 जो है अप्रॉक्स में रहने वाला है 2021 के रैली में। और जिसमें आपका पोस्ट नेम रहेगा कांस्टेबल जीडी का, ट्रेडमैन का एंड क्लर्क का। इसके बाद यहाँ पे बात करें एज लिमिट की, तो एज लिमिट जो है इस भर्ती का आपका मिनिमम 18 वर्ष रहता है और मैक्सिमम एज जो है 42 वर्ष रहने वाला है। 42 वर्ष एज जो है काफ़ी ज़्यादा है और आप में से सभी स्टूडेंट का लगभग 42 वर्ष से कम जरूर एज होगा। इसके बाद यहाँ पे बात करें एप्लीकेशन फ़ी की, तो इसमें किसी भी प्रकार के एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगता है, क्योंकि आप सभी को पता है कि ये जो वैकेंसी होता है इसका डायरेक्ट रैली होता है। इसमें किसी भी प्रकार के जो है फॉर्म अप्लाई नहीं होते हैं, चाहे वह ऑनलाइन हो या ऑफलाइन, डायरेक्ट आपका रैली कराया जाएगा। यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेंथ पास है तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आपको बता दें कि सोल्जर जनरल ड्यूटी यानी कि जीडी के लिए एंड ट्रेडमैन के लिए टेंथ पास की ज़रूरत है। और अगर आप सभी क्लर्क पोस्ट पर अप्लाई करना चाहते हैं तो ट्वेल्थ पास होना चाहिए, यानी कि क्लर्क भर्ती में जाने के लिए ट्वेल्थ पास और जीडी ट्रेडमैन के लिए टेंथ पास होना आवश्यक है। इसके बाद यहाँ पे बात करें तो ये वैकेंसी जो है आप सभी को पता है कि डायरेक्ट रैली होता है और डायरेक्ट जो रैली आपका होता है यह जोन वाइज कराया जाता है। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं TA Army के अंतर्गत जो है जितने भी स्टेट है सभी स्टेट को जो है अलग अलग जोन में बांटा गया है। जैसे आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं जोन वन के अंतर्गत जो है हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पंजाब और इसके अलावा दिल्ली, चंडीगढ़ आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद जोन टू की बात करें तो इसमें बिहार स्टेट आपको देखने को मिल जाएगा, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, झारखंड एंड छत्तीसगढ़। तो अगर आप सभी बिहार, उत्तर प्रदेश इन सभी स्टेट से हैं तो जोन टू के अंतर्गत आप आते हैं। इसके बाद जोन थ्री में बात करें तो असम, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, नागालैंड, सिक्किम, वेस्ट बंगाल, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, इसके बाद अंडमान एंड निकोबार आइसलैंड, तो ये जोन थ्री के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद जोन फोर के अंतर्गत आपको बता दें आंध्र प्रदेश, गुजरात, केरला, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, राजस्थान, कर्नाटका और इसके अलावा दादर एंड नागर हवेली, गोवा, दमन दीव, लक्षद्वीप एंड पुदुचेरी, ये सभी जो स्टेट है और केंद्र शासित प्रदेश, ये सभी जो है जोन फोर के अंतर्गत आते हैं।
और सभी जोन का अलग अलग डेट को जो है रैली कराया जाता है। यहाँ पे बात करें पे स्केल की तो ट्रेनिंग पीरियड में आपका अठारह हज़ार से पे स्केल इसमें शुरू होगा। हाइट की बात करें तो TA Army के अंतर्गत जो आपका हाइट रहने वाला है, हाइट इसमें काफ़ी कम मांगा जाता है। 160 सेंटीमीटर अगर आपका हाइट है तो आप सभी इस भर्ती में भाग ले सकते हैं, यानी कि टेरिटोरियल आर्मी का जो रैली होता है उसमें भाग आप ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे बात करें चेस्ट की तो 77 सेंटीमीटर मिनिमम और 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन करके बेरासी सेंटीमीटर। रनिंग की बात करें तो 1.6 किलोमीटर यानी कि 1600 मीटर रनिंग कराया जाता है, जो कि 5 मिनट 30 सेकेंड से लेकर पाँच मिनट पैंतालीस सेकेंड तक आपका होता है। यानी कि अगर आप सभी पाँच मिनट तीस सेकेंड में रनिंग करते हैं तो आपको जो है ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे और अगर आप इससे ज़्यादा 45 तक करते हैं तो थोड़ा कम मिलेंगे। इसके बाद पुशअप भी आपसे मांगा जाएगा। यहाँ पे बात करें इस भर्ती की सिलेक्शन प्रोसेस की तो सबसे पहले आपको इसमें दौड़ कराया जाएगा, उसके बाद मेडिकल एग्जाम होगा, रिटन एग्जाम होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। इसके बाद who can apply तो ऑल इंडिया कैंडिडेट इस भर्ती में भाग ले सकते हैं और ये वैकेंसी केवल मेल कैंडिडेट के लिए होता है, इसमें फीमेल जो है भाग नहीं ले सकती है, केवल यह मेल कैंडिडेट के लिए वैकेंसी होता है। यहाँ पे रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट जो है आपको जो रैली में आप जब जाएंगे तो उस समय आपको डॉक्यूमेंट ये लगेगा, एजुकेशनल सर्टिफिकेट जिसमें टेंथ ट्वेल्थ का हो, डोमिसाइल लगेगा, कास्ट लगेगा, unmarried certificate, date of birth और आधार कार्ड या पैन कार्ड कोई भी हो तो आप लेकर जा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बात करें इस भर्ती की रैली डेट के बारे में, यानी कि इसकी इंपॉर्टेंट डेट के बारे में, तो यहाँ पे आपका रैली जो शुरू होने वाला है वह अक्टूबर 2021 में शुरू होने वाला है और ये रैली आपका दिसंबर 2021 तक चलेगा। क्योंकि आप सभी को पता है कि जो टेरिटोरियल आर्मी के हाल ही में ऑफिसर पोस्ट की भर्ती जारी किया गया था, जिसका लास्ट डेट 19 अगस्त 2021 तक रहने वाला है। आप सभी को पता होगा क्योंकि इसके बारे में मैंने पहले आपको बताए थे। इसके अलावा एक्स सर्विसमैन की जो वैकेंसी था वो भी वैकेंसी जारी किया गया है TA Army के तरफ से हाल ही में, और उसका भी रैली होने वाला है। इसके बारे में मैंने आप सभी को ऑलरेडी बता चुका हूं। अब आपका जो वैकेंसी होने वाला है वह टेंथ पास पर होने वाला है, क्योंकि काफ़ी दिनों से ये वैकेंसी नहीं आ रहा है। लास्ट वैकेंसी जो आपका था 2019 में हुआ था, उसके बाद 2020 में TA Army के तरफ से कोई भी भर्ती नहीं आया था और 2021 में जो है आपका भर्ती अब होने वाला है। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। आप सभी अपनी तैयारी करते रहें क्योंकि अक्टूबर मंथ में आपका रैली शुरू होने वाला है। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।